आदरनी एक सोवाच श्री प्रग्या सागर स्वामी जी, आदरनी इंद्रेश जी, हर्षवर्दन जी, स्वामी जी, जैनल वीके सिंग जी, निधी जी, उपस्थित सभागार में और मंचा सीन सभी मानुभाव को मैं प्रणाम करती हूँ. और जब भगवान महावीर की बात हो रही थी तो जहां पर जैनल साब ने बात चोड़ी, उसी बात को आगे बढ़ाते वे कि कुछ तो बात है कि हस्ती मिट्टी नहीं हमारी, यूँ तो दुश्मन रहा है जमाना सद्यों से. तो जिस धर्म के देश को सद्यों से दुश्मनी जहिलनी पड़ी, हजार साल की स्लेवरी भी जहिलनी पड़ी, तो आज भी हम जिन्दा हैं और आज भी उन परंपराओं को लेकर आगे बैठे हैं और चल रहे हैं, तो कुछ तो काबलियत होगी हमारे अंदर. और उसी काबलियत को अगर दूसरी निगहा से देखा जाए, तो बगवान महावी का जन्द तो बगवान बुच्छ से भी पहले का है, और समाज में जो कुरीतिया थी, उन कुरीतियों को समाप्त करने के लिए एक रेफिमेटिव धर्म था, कि जो समाज की बुराईया है, उन बुराईयों को सुधारा जाए, जाती भेद, इस सब चीजों को समात किया जाए, और समाज में एक जुट्टा लाई जाए, और जितने लोग उस समय जैन धर्म को अपनाए थे, वो शत्रिय भाव के थे, और आज कग्या सागर महाराजी ने उस बात को प्रूव कर दिय कि अहिंच धर्म है, लेकिं हिंसत प्रूवरती से जूजने के लिए हिंसा का इस्त्माल अहिंसा ही है, और हिंसत प्रूवरती तो भारत पर लगातर आक्रमन के रूप में होती रही, तो उससे जूजना ही धर्म का काम है. ये आज बग्या सागर महराज जी की बारी से हम सब को आदेश की रूप में प्राप्थ हो गया है और जब भी जैन धर्म की बात आती है तो मैं तो खेर अज्ञानों बहुत ज़्यादा अज्ञान में हैं लेकिन दो तीन चीजे जो रहती है हमारे आज तो उन चीजों में चाहे दसलक्षव हो चाहे शमा पर्व हो जिसमें हम सब लोग मिच्छाने दुखड़न बोलते हैं तो यही व्यक्ति के व्यक्तित्व को बढ़ाने का विशे है कि अगर कोई भी समाज अपनी गल्ती मान ले और शमा मांग ले तो फिर कुछ बचता ही नहीं और शमा जो है वो व्यक्ति का व्यक्ति की आत्मा है मतलब मनुश्य की अगर मनुश्यता की बात की जाए और व्यक्तित्व का हिस्सा है, वो मनुष्यता का हिस्सा है, वो एक क्यारेक्टर का हिस्सा है, तो इसलिए जिस धर्म में हमको शमा मांगने का बड़पन दिया और शमा करने का भी बड़पन दिया, वो जन धर्म है और वही असली अहिंसा है. अब 2621 जनमोतसब हम लोग आज मना रहे हैं और मुझे महराजी का आदेश हुआ है और वो आदेश सराखों पर कि जब हम 2550 जब हम निर्वानोतसब बनाए तो दुबारा से सबागार में एक अत्रित हो जन धर्म की जितने शिक्षाए हैं उनको लोगों तक लेकर जाए जन धर्म के विशे को लोगों तक लेकर जाए मेरी उसमें कई बार बातचीत भी हुई प्राकृत भाषा उस समय संस्कृत से पूर्व की भाषा थी और जितने भी अशोग के चैस्त म्हें या बाकी हैं, बाकी बहुत सारे हमारे स्कृप्चर्ज वे हैं बहुत धर्म के, जेन धर्म के, बारतिय बारतिय अताके, वो सब प्राकृत में हैं, और प्राकृत और ये दिल्ली उनिवर्स्टी में पढ़ाया जा रहा है, लेकिन इस बाशा का प्रचलन हो और हमारे घरों के कुछ बच्चे बाशा सीख सके तो बहुत अच्छी बात होगी वतलब मैं तो चातियों कि हर बारतिये दुनिया की सभी बाशा है सीखे और भारत के अंदर क्योंकि ग्यानवर्दन ताब हमारी लाइबरेडी चली गई तो उसके साथ बहुत सारा ग्यान संवर्दन भी चला गया लेकिन अन्य भाशाओं में अन्य जगाओं पर वो दूसरी भाशाओं में रेफरेंसे तो अगर बाशा सीखना तो अपने अपने बहुत ही अच्छा काम है तो सबके सब लोग अपने बच्चों को भी ये संसकार डाले तो निर् अब उसमें आप सबके सहीवकी भी मैं काम ना करूंगी कई सारे विशे मेरे मस्तिष्क में हैं और उनको हम दुनिया भर में लेकर भी जाने वाले हैं देश दुनिया के अंदर लेकर जाने वाले हैं और वो मेरा विचार मेरे मन का विचार अब इस मन से सब कुछ नहीं कहन चाहती मैं महाराजी से मिलकर उस विशे में बात करूँगी अंत में सब महाराजी को सुनने के लिए आए और बहुत लोग हैं जिनको अपनी बात कहनी है तो सिर्फ एक प्रात्मा के साथ एक स्तुति के साथ जो आपी के किताब में भी है नमा शुरी वर्दमान नाय निर्गूत कालिलाप मने सिलो का नाम त्रिलो का नाम यदी विद्ध्याम दर पढ़ाएटे तो यही इश्वर से प्रात्ना है कि वर्दमान स्वामी महराजी को पढ़ाम उनकी आदर्शों पर हम चल सकें मानपता का भला कर सकें दुनिया को त्रिलो को संपूर शक्ती से परिपूर करें और यही विद्ध्या हमको प्राप्त होती रहे ताकि देश दुनिया में सब कुछ बैलेंस रहे और जिस सस्टेनेबल डिवेलपमेंट गोल्स की बार दुनिया करती है वो हजारों वर्षपू हमारे गुरु हमको सिखा कर गए हैं उनके दिखाएवे रास्ते पर हम लोग चलें और देश दुनिया को संबर्धन कर सकें जय हिन जय भारत